हाय, इस video में हम पढ़ेंगे implementation of the budget. देखिए फर्स्ट अप्रैल, हर साल फर्स्ट अप्रैल को क्या होता है, बजट का इम्प्लीमेंटेशन होता है। तो इसमें इम्प्लीमेंटेशन में सबसे जो मेन मिनिस्ट्री होती है, जो नोडल एजेंसी बोलते हैं, जो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होती है बजट के दौरान, वो होती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। जैसे बजट जो है अप्रूव हो जाता है, उसके बाद क्या होता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस होती है ये सभी मिनिस्ट्री को इंटीमेशन दे देती है और बताती है कि हर एक मिनिस्ट्री को कितना जो फंड है वो उनको अलाउड हो गया है। तो उसके बाद वो पैसा उनको अलाउड हो जाने के बाद वो उनको इंटीमेशन मिल जाता है, मतलब through the ministry of finance. फिर जो हेड ऑफ the department होते हैं, अलग-अलग हेड के जो डिपार्टमेंट, जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स होते हैं अलग-अलग मिनिस्ट्री में, वो क्या करते हैं, पैसे को अलाउड करते हैं अपने मिनिस्ट्री के अंदर। और जो भी, जो भी पैसा उनको दिया जाता है उससे ज़्यादा उनको खर्च नहीं करना होता है। अगर खर्च करते हैं तो उनको एक सैंक्शन लेना होगा, रिक्वायर्ड सैंक्शन लेना होगा, तो जो कि मेनली ऑथराइ-, अथॉरिटी से लेना होगा। उनको जो भी अगर उनको अपने लिमिट से अगर ज़्यादा पैसा खर्च करना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, एक, एक सैंक्शन लेना पड़ेगा। Then इसमें क्या है, मेनली जब भी पैसा खर्च करेगा मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री में जो भी डिपार्टमेंट जो पैसा खर्च करेगा उनको जो रिकॉर्ड है अपने पैसे का उसको रखना पड़ेगा। ये क्या है, मैंडेटरी है, क्योंकि इसका क्या होगा बाद में ऑडिट होगा मेनली। तो ऑडिट कौन करेगा, ऑडिट करेगा control and audit general of India. क्या कैग ऑडिट करता है। ये क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है कैग। ये मेनली ऑडिट करता है जो भी यूनियन और स्टेट के अंदर जितने अकाउंट है, मेनली स्टेट का भी कंस्टिट्यूट फंड ऑफ इंडिया का जो भी अकाउंट है उसको भी ये ऑडिट करता है कैग, कैग द्वारा, control and audit general of India. इसको मेनली क्या कहा गया, custodian of the accounting and audit system of audit system in the country. इनको कस्टोडियन कहा गया है, इनको controller and audit general of India को। ये मेक श्योर करता है कि जो पब्लिक मनी है वो अप्रोप्रिएटली स्पेंड हो रहा है। ये इसको, ये अप्रो, ये क्या करता है, मेक श्योर करता है, चेक करता है मेनली। ये क्या है, एक इंडिपेंडेंट रिव्यूइंग अथॉरिटी है, जो पैसे को, जो भी मतलब बजट है, जो फाइनेंस है, उसको रिव्यू करता है, चेक करता है। और ये भी चेक करता है कि जो भी मनी स्पेंड होगा वो according to law and efficiency के हिसाब से हो रहा है कि नहीं, क्योंकि ये क्या है, क्या क्या है, एक रिस्पॉन्सिबल है बजट ऑडिट के लिए। तो इस तरह से जो ऑडिट है अपने देश के अंदर, ये मेनली किस चीज़ का करता है ये ऑडिट, ये जो एक्सपेंडिचर हुआ है बजट से, जो एक्सपेंडिचर हुआ है उसका ऑडिट किया जाता है। तो इस तरीके से जो क्या, जो कैग है ये अपना रोल निभाता है, ऑडिट करता है बजट का जो भी एक्सपेंडिचर हुआ है उसका और मेनली ऑडिट करता है कैग। और इस तरीके से जो भी जो इम्प्लीमेंटेशन है आपका जो बजट का, वो लेजिस्लेचर थ्रू दी मतलब मेनली अप्रूव तो लेजिस्लेचर करता है और एग्जीक्यूटिव उसको इम्प्लीमेंट करता है बजट को। ठीक है, तो ये था implementation of the budget and the role of the CAG, control and audit general of India. So that's all for this video. Thank you, bye bye.